हेलो एब्रिवन आज हम जानेंगे ग्रीन टी क्या है और उसके 5 ऐसे फाइदे जो सायद आपको ना पता हो ग्रीन टी को आम चाय से अलग माना जाता है लेकिन आपको जानकर यह हरानी होगी कि ग्रीन टी किसी अलग पौधे से नहीं बनती बलकि Camelia Sinensis नमक पेड़ की पत्तियों से ही बनाई जाती है जिस से आम चाय भी बनाई जाती है फर्क सिर्फ इतना है कि इसे बिना फर्मेंट हुए पत्तों से बनाया जाता है उन्हें सोकने पर और आक्सी करण के लिए रखा जाता है जितना कम पत्तियों का आक्सी करण होगा उतनी ही बहतर ग्रेन टी होगी दोस्तो, Green Tea ब्रेन फंक्षन को बोूस्ट करने में काफी मदद करता है क्योंकि Green Tea में कौफी की तुलना में काफी काम कैफीन होता है इसमें Amino Acid L-Canine होता है जो ब्रेन के कारी को बहतर बनाने के लिए कैफीन के साथ मिलकर सहकिरियात में क्रूट से काम करता है साथ ही green tea, metabolic rate को boost करने के साथ-साथ fat burning की process को भी increase करता है green tea में 70% antioxidant होते हैं, जो cancer से भी बचा सकते हैं कई अद्यनों से ये पता भी चला है कि green tea पीने वालों को विविन्न परकार के cancerों का χत्रा बहुत कम होता है green tea में काफी healthy bioactive compound पाए जाते हैं जो Neuro Degenerative Disease जैसे की Alzheimer, Parkinson जैसे समश्याओं के जोखिम को काफी अत्त कम कर सकते हैं इसमें उपस्तित EGCG नामक Catechin भी सामिल है ये Antioxidant स्वास्थ पर विविन प्रकार के लापकारी प्रभाव डाल सकते हैं मैं उम्मीद करता हूँ कि Green Tea के इन फायदों को सुनने के बाद आप कल से ही Green Tea जरूर स्टार्ट करेंगे थैंक्स पर वाचिंग और प्लीज दो नट फोगेट तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब और चैनल तिल देन बबाई